हाय नमस्ते and welcome to my channel myself is Shweta Jha और आज मैं आप सभी लोगों से बात करने वाली हूँ Clorox Odor Defense air and fabric trigger spray के बारे में। ये जो क्लोरॉक्स का ऑर्डर डिफेंस के स्प्रे है, ये कितने भी गंध हो, ये ये कंपनी दावा करता है, ये स्प्रे दावा करता है कि सारे गंध को ये हटा देता है। लाइक garbage का हो गया, urine का हो गया, वॉमिटिंग का हो गया, स्मोक का हो गया, fire smoke का हो गया, tobacco का हो गया, बॉडी स्प्रे का हो गया, mildew का हो गया, कुछ भी हो। और इसका जो रेटिंग भी अच्छा है, प्रोफेशनल रेटिंग 79% है। मैंने केमिकल का वेबसाइट में जाके चेक किया है, मैं लिंक दे दूंगी, आप भी चेक कर लीजिएगा। केमिकल को आपको, ये स्प्रे को आपको जो है छह घंटे बाद बाद यूज करना है ताकि वापस जो है वो गंदा गंध ना आ पाए। Clorox odor defense जो होता है basically hotel industry and hospital industry में यूज होता है। ये क्या, ये क्लोरॉक्स का odor defense को हमें यूज कैसा करना है, हमें ये ये स्प्रे तभी यूज करना है जब उस रूम में या उस जगह पे कोई मिट्टी ना हो, अगर है तो हटा देने का कोशिश करें। उसके बाद जो है हमको एग्जिट से इसको स्प्रे नहीं करना है, रूम का एकदम ओपनिंग में चला जाना है। उसके बाद हमें एयर में side to side sweeping motion में हमें स्प्रे करते करते एग्जिट तक स्प्रे करते करते जाना है। अगर आपको लग रहा है कि थोड़ा सा भी स्मेल अभी भी है तो केमिकल को, ये स्प्रे को जो है क्लोरॉक्स का odor defense को और एक बार यूज कर दीजिए। ये आपको कहाँ कहाँ सबसे अच्छा काम करता है Clorox odor defense, ये एथलीट फैसिलिटीज में काम करता है, ब्रेक रूम्स में काम करता है, क्लास रूम्स में काम करता है, होटल रूम्स में काम करता है, रेस्ट रूम में काम करता है, वेस्ट डिस्पोजल रूम में काम करता है। ये जो Clorox odor defense air and fabric trigger spray 32 जो है ये एक हार्मफुल स्प्रे है, ठीक है। इसको जब भी यूज करें आईज का प्रोटेक्शन, हैंड प्रोटेक्शन ले ले, because इसमें बेसिकली देखा गया है किसी के अगर आंखों में चला जाता है तो नॉर्मली तो पानी देने के बाद ठीक हो जाता है, लेकिन इसका थोड़ा देखा गया है कि आंखों में रेडनेस आना, आंख में जलन होना और आंखों से कंटिन्यूअस पानी भी निकलते रहता है। डॉक्टर के अटेंशन का भी जरूरी पड़ जाता है। इसीलिए कोशिश करिएगा जब भी ये आप स्प्रे यूज करें क्लोरॉक्स का odor defense, तब आप ये eyes protection, hand protection, skin protection ले ले, फेस मास्क ले ले। अगर सोचिए फिर भी किसी का आंखों में गलती से चला गया है तो कंटिन्यूअसली पानी से धोना है। अगर कोई भी सिम्टम्स आपको लग रहा है, हो रहा है, तो आपको डॉक्टर का अटेंशन लेना है। अगर स्मेल की वजह से अगर किसी को दिक्कत हो रहा है तो फ्रेश एयर में जाए। अगर फिर भी ठीक नहीं लग रहा है तो डॉक्टर का अटेंशन ले।
अगर गलती से किसी ने ये केमिकल को पी गया है तो वोमिटिंग का सिम्टम आ सकता है। अगर कुछ भी अनईजी लग रहा है तो आप डॉक्टर का अटेंशन प्लीज ले। ये केमिकल बेसिकली इंटरनेशनल केमिकल है, इंडिया में उतना यूज नहीं होता है। दैट मीन्स इंडिया का बाहर ये केमिकल ज़्यादा यूज होता है। कोई सी का भी अगर स्किन में गिर गिरने के बाद गिर जाने की वजह से इरिटेशन हो रहा है तो वो प्लीज़ कोशिश करें कंटिन्यूअसली पंद्रह बीस मिनट से हाथ को धोए, स्किन को धोए, ड्रेस को चेंज कर ले। अगर फिर भी ठीक ना लग रहा है तो डॉक्टर का अटेंशन ले। अगर आपको Clorox Odor Defense की और भी डिटेल्स इंफॉर्मेशन चाहिए तो गूगल में जाके Clorox Odor Defense बोल के एमएसडीएस लिखिएगा, फुल इंफॉर्मेशन आपको आ जाएगा। आपको भी बिलीव हो जाएगा कि मैंने आपको सही इंफॉर्मेशन दिया है या नहीं दिया है। Thank you so much आप लोगों को मेरा वीडियोस देखने के लिए, मेरे साथ जुड़े रहने के लिए शुक्रिया। अगर आपको कोई सवाल हो तो कमेंट कीजिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए करिएगा। मेरे साथ जुड़े रहने के लिए शुक्रिया। Thank you so much.